हेलो माय फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? रक्षा आरजू की रसोई में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्दी रेसिपी लेकर आई हूँ। यह इसे आप पराठा भी बोल सकते हैं, चीला भी बोल सकते हैं। बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए। यह वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ऑन करें। इस पराठे को मैंने कैसे बनाया है, आप लोग प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें। अच्छे से आप लोगों को समझ आ जाएगा कि मैंने इस पराठे को किस तरह से बनाया है। इसे तो ना मैंने बेला है, ना इसका आटा लगाया है। बहुत ही सॉफ्ट देख सकते हैं इसका टेक्सचर। इस रेसिपी को मैंने आज फ्रूट से बनाया है, क्योंकि यह हेल्दी रेसिपी है जो बच्चों के लिए तो बहुत ही अच्छी रेसिपी, इसीलिए आज मैं आप लोगों के साथ इस रेसिपी को शेयर कर रही हूँ। सामान आप सब देख सकते हैं। यह मैंने फ्रूट लिए हैं, इनको अच्छे से पहले मैंने धोकर अच्छे से पोंछ लिया है। अब इनको हम छील कर इनके छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। इस तरह से जो सारे फल हैं उनको हम छील लेते हैं। आप लोगों को फल में जो भी अच्छा लगे आप वो यूज कर सकती हैं। मैंने इसमें प्याज का इस्तेमाल नहीं किया है, ना ही तो लहसुन अदरक। आज मैं फ्रूट से इस रेसिपी को बनाऊंगी। बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी रेसिपी बनकर तैयार होने वाली है। इस तरह से सारे फ्रूट काट कर हम तैयार कर लेंगे। मैं आप लोगों को सारी चीज़, सारी सामग्री दिखा रही हूँ। आप लोग अच्छे से रेसिपी को देखें तो आप लोगों को समझ आ जाएगा कि मैं किस तरह से आज इस पराठे को बनाने वाली हूँ। इस तरह से मैं एप्पल को भी काट लूँगी। इस तरह की यह एक स्टफिंग बनकर तैयार होने वाली है। जैसे आप आलू का पराठा बनाते हैं ना, स्टफिंग उसकी बनती है, तो इसी तरह से आज मैं फ्रूट की स्टफिंग बनाऊंगी। तो बच्चों के लिए तो यह बहुत ही अच्छा नाश्ता है। आप लोग चाहो तो टिफ़िन में बच्चों को दे सकते हैं, लंच में भी खा सकते हैं। बहुत ही हेल्दी रेसिपी और बनाने में तो बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। बहुत ही झटपट बनकर तैयार होने वाली है। फ्रूट पराठा है। आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगे तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर करें। इस तरह से मैंने एप्पल, ककड़ी, खीरा है जो, इन सबको अभी मैंने काट लिया। बाकी जो और फ्रूट बचे उनको भी मैं इसी तरह से काट लूँगी।
इस तरह से एक चॉपर में डालकर इनको हम थोड़ा चॉप करेंगे। इनका हमें पेस्ट नहीं बनाना है, बस थोड़ा सा इनको हमें चॉप चॉप करना है। चॉप करने से क्या होता है, बहुत ही अच्छे से छोटे छोटे से इसके पीस हो जाते हैं। तो जब इससे हम पराठे में स्टफिंग भरेंगे इसकी तो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। इसी तरह से इस खीरा को भी मैं, इसके भी मैंने छोटे छोटे टुकड़े कर कर इसको भी चॉप कर दिया है। इसी तरह से एप्पल है, इसको भी मैं इसी में डालकर चॉप कर दूँगी। टमाटर को भी इसी तरह से चॉप कर लेंगे। बहुत ही सिंपल आसान रेसिपी है। आप देख सकते हैं मैंने सब्जियों को सिर्फ चॉप, फलों को सिर्फ चॉप किया है, इनको मैंने पेस्ट नहीं बनाया है। अब यहाँ पर मैं ब्रेड का इस्तेमाल करूँगी। ब्रेड डालने से क्या होता है, बहुत ही अच्छा टेक्सचर आता है, फ्लेवर भी आता है। ब्रेड से इसका स्वाद है पराठे का दोगुना हो जाता है, तो इसीलिए मैं इसमें आज ब्रेड डाल रही हूँ। इनका थोड़ी दरदरा सा हम पाउडर बनाएंगे इस तरह से। आप देख सकते हैं मैंने इसका दरदरा सा पाउडर बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम एक मिक्सर बाउल लेंगे, उसमें मैंने यहाँ एक कटोरी है सूजी ली है। सूजी बारीक वाली लेनी है। अब इसी के साथ मैंने यह आधी कटोरी दही डाला है। मैंने कप से लिया है, लेकिन आप लोग मेजरमेंट के हिसाब से कटोरी से भी ले सकते हैं। अब जो चार मैंने ब्रेड के चार ब्रेड लिए थे, उनका पाउडर बनाया था, उसको भी इसी में डालकर एक मिक्सर से अब हम सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका घोल बनाएंगे। अब थोड़ा थोड़ा सा ही पानी डालें, अभी एकदम ज़्यादा पानी नहीं डालना है अभी, क्योंकि सूजी है उसको हम रेस्ट के लिए छोड़ेंगे। उसके बाद ही इसमें हम आगे और पानी डालें, लेकिन अभी तो थोड़ा थोड़ा सा ही पानी डालकर इसको हम मिक्स करेंगे। अब जब बच्चे, हमारे घर के बच्चे हैं ना, जो बहुत ही परेशान करते हैं मुझे तो खाने पीने में, तो इसीलिए मैं कुछ ना कुछ अलग तरीके से बनाती रहती हूँ, जिससे बच्चों को हेल्दी नाश्ता मिलता रहे और वो बहुत ही अच्छे से खाते हैं। इसीलिए मैंने इस रेसिपी को आज आप लोगों के साथ शेयर किया है। आप देख सकते हैं दस मिनट में ही सूजी हमारी अच्छे से फूल चुकी है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी और डालेंगे और अच्छे से इसको मिलाएंगे। इसका सब पतला सा घोल नहीं बनाना है, थोड़ी हमें इसका घोल थिक ही रखना है।
और जब हम सूजी डालकर, इसमें मैंने सूजी का यूज़ किया है। सूजी डालने से क्या होता है, जब हम इस पराठे को बनाएँगे, जिस भी बर, जिस भी तवे पर आप बनाना चाहें, लोहे लोहे का तवे पर या जो नॉन स्टिक तवे आते हैं उस पर भी बना सकते हैं, लोहे के तवे पर भी बना सकते हैं। सूजी डालने से यह बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। इससे सूजी डालने से कोई टेंशन नहीं रहती है कि यह चिपक जाएगा या तले में लग जाएगा, कुछ भी नहीं होता है, बहुत ही अच्छे से निकल जाता है। अब मसालों में आप देख सकते हैं मैंने यहाँ धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, गरम मसाला, ज़्यादा मसाले नहीं डाल रही हूँ, स्वाद अनुसार नमक। यह मिर्ची कलर वाली है तो इसीलिए मैंने इसमें थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी कर दी है मिर्ची की। यह चिपरी वाली तीखी वाली मिर्च नहीं ली मैंने, यहाँ यह कलर वाली मिर्च यूज कर रही हूँ, जिससे क्या होगा देखने में हमारे पराठे का टेक्सचर अच्छा आएगा, तो बच्चों को भी बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, इसीलिए मैं इसमें कलर वाली मिर्ची डाली है। अब इन सारे मसालों को हम अच्छे से मिला देंगे। अब हमारा बैटर तैयार है, परफेक्ट बैटर बनकर हमारा तैयार हो चुका है। अब इसमें मैं आधी चम्मच इनो डालूँगी। इनो डालने से बहुत ही अच्छे इसमें बबल आते हैं, तो बहुत ही अच्छे से यह पक जाता है और बहुत ही फूला फूला सॉफ्ट हमारा पराठा बनकर तैयार होगा। इनो ही बेस्ट ऑप्शन होता है, इसीलिए मैं ज़्यादातर रेसिपी में इनो ही डालती हूँ। इनो को भी हम थोड़ा थो, थोड़ा ही हमें इसको मिलाना है, ज़्यादा देर तक नहीं चलाना है। बस इस तरह से इसको मिला दिया। अब हमारा बैटर बिल्कुल तैयार है। अब इसको हम साइड में रखते हैं। जो हमारी सारी सामग्री तैयार है। अब अब गैस पर एक इस तरह से मैंने नॉन स्टिक तवा लिया है, इसको हम गैस पर रखेंगे। इसमें एक चम्मच तेल डालकर चारों साइड इसको अच्छे से फैला देंगे। इसमें ज़्यादा तेल की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, एक ही चम्मच तेल से बनकर तैयार हो जाता है हमारा यह पराठा। अब जो सारी सब्जियां हैं, तो सॉरी जो सारे फ्रूट हैं, इनको हम मिला देंगे, क्योंकि ये स्टफिंग बन चुकी है। अब इसमें हम थोड़ा सा ही फ्लेवर के लिए जो काला नमक होता है ना, वही नमक डालना है, क्योंकि काला नमक फ्रूट में बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, इसका टेस्ट दुगना हो जाता है। इसीलिए मैं इसमें काला नमक बस यूज करूँगी। अब अच्छे से हम नमक को मिला देंगे।
तवा हमारा अच्छा गर्म हो चुका है। गैस की फ्लेम हम लो टू मीडियम करेंगे। अब एक इस तरह की कोई भी करछली बड़ी सी चम्मच लें और बैटर को इस तरह से डालें। एक ही करछली, एक या डेढ़ करछली एक बार में ही डालनी है। अब इसको किनारों साइड हमें थोड़ी मोटा रखना है, बीच में थोड़ी पतला कर देंगे। उससे क्या होगा, जब हम इसकी स्टफिंग भरेंगे ना तो बहुत ही अच्छे से ये इसमें चिपक जाती है, क्योंकि बीच में गहराई होती है तो इससे बहुत ही अच्छे से स्टफिंग इसमें फिल हो जाती है। इस तरह से हम ऊपर से भी थोड़ा बैटर डालेंगे तो फ्रूट हमारे इसके अंदर बहुत ही अच्छे से कोट हो जाएंगे। फिर जो फ्रूट है वो अच्छे से पक जाते हैं और बाहर भी बिल्कुल भी नहीं निकलते हैं। और फिर जब यह पराठा बनकर तैयार होता है तो बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। आप लोग प्लीज़ इस रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई करें। फिर मुझे कमेंट में बताना यह पराठा आप लोगों का कैसा बना है और इसका स्वाद आप लोगों को कैसा लगा है। आगे देखते जाइए, बहुत ही देखिए आप लोग देखिए इस तरह का मैंने पैचुला लिया है। इसको थोड़ा सा ही टच करेंगे तो यह अपने आप ही देख सकते हैं, इसने अपने आप ही तवे को छोड़ दिया है, क्योंकि यह सूजी से बना है तो सूजी तो चिपकती नहीं है बिल्कुल भी। अब इसको हम हल्के हाथों से एकदम ही पलटा देंगे इस तरह से, क्योंकि यह बहुत ही सॉफ्ट होता है। इसमें ब्रेड डले हैं उसकी वजह से यह बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट फूला फूला हमारा पराठा चीला बनकर तैयार होने वाला है। आप देखिए इसका टेक्सचर, इसमें तेल मैंने एक ही चम्मच डाला है, इसमें ज़्यादा भी हमें तेल की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो आप लोग चाहो तो घी में भी बना सकते हैं। आप दोनों साइड से इसका टेक्सचर देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा कलर आया है इसमें। अब इसको हम निकाल लेते हैं। इसी तरह से मैं और भी पराठे बना लूँगी। एक ही पराठा बहुत ही, एक ही पराठे में बहुत ही अच्छे से हमारे बच्चे खुश हो जाते हैं। तो मैंने इसी तरह से मैं चार पराठे बनाऊंगी। अब यह बहुत गर्म है, मैं आप लोगों को चाकू से काट कर दिखाती हूँ। अब यह इतना गर्म है कि हाथ से छूना तो नामुमकिन है, फिर भी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। इसको मैंने अभी गर्मा गर्म ही काट कर दिखा दिया है, तो इसे काटने में थोड़ी मुझे दिक्कत हो रही है क्योंकि मुझे बहुत बहुत गर्म लग रहा है। फिर भी मैं आप लोगों को दिखाने की कोशिश कर रही हूँ, जिससे आप लोगों को अच्छे से समझ आ जाए कि यह कैसा बना है, अंदर से इसका टेक्सचर कैसा आया है।
आप लोग देखिए, बहुत ही अच्छे से हमारे फ्रूट हैं वो पक चुके हैं। बहुत ही सॉफ्ट हमारा पराठा बनकर तैयार हुआ है। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। अब इस तरह से आप टमाटो केचप डालकर बच्चों को सर्व करें। बड़ों को भी यह रेसिपी बहुत पसंद आती है। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट में मुझे ज़रूर बताएँ। Thank you.